हेलो एवरीवन, मैं खुशबू और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel education tech flow. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं IGNOU assignment 2020 के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आप सबने असाइनमेंट बनाए थे या फिर बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने assignment सबमिट नहीं किए हैं। तो हमें कोविड नाइन्टीन से पहले IGNOU का assignment दिए गए थे, बट उसकी जो लास्ट डेट थी वह हमें मार्च तक थी। बट मार्च में जो हमारा कोविड नाइन्टीन की वजह से उसकी लास्ट डेट को कैंसिल कर दिया गया था। बट अब एक बार फिर से हमारे IGNOU assignment की लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। अब हमें नई डेट रिलीज़ कर दी गई है जिस जिसमें अब हम अपना assignment को दोबारा से सबमिट कर सकते हैं। दोबारा से मैं जिन बच्चों की कोई भी प्रॉब्लम हो गई थी assignment सबमिट करते में कोई मिस्टेक हो गई थी उनसे, तो वो बच्चे भी अपना assignment को दोबारा से सबमिट कर सकते हैं। एंड वो बच्चे जो अभी तक अपना assignment सबमिट नहीं कर पाए थे वो भी अपना assignment को सबमिट कर दे कर देंगे। I hope कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा यह सुनकर। तो आपको एक बार मैं फिर डेट भी बता देती हूँ कि हमारी लास्ट डेट क्या है। तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर हमारी लास्ट डेट है IGNOU assignment सबमिट करने की। और जिन बच्चों ने अपना assignment को सक्सेसफुली सबमिट कर दिया है तो उन्हें अब कोई भी ज़रूरत नहीं है फिर से अपना assignment को सबमिट करने की। तो फिर एक बार हम कुछ इंस्ट्रक्शन जान लेते हैं जो हमें फिर से गाइडलाइन में दिए गए हैं कि अब हमें क्या करना है। दोबारा से नई गाइडलाइंस जारी की गई हैं जिसकी हमें अपना assignment को किस तरह से बनाना है, किस तरह से उनके पीडीएफ बनानी है, किस तरह से उनको सबमिट करना है। तो आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सब बातों के बारे में जानेंगे। तो फिर देखते रहिए इस वीडियो को, और अगर वीडियो पसंद आए तो like ज़रूर करें और, और बच्चों की हेल्प के लिए शेयर ज़रूर करें। और इसी तरह से लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे channel को subscribe ज़रूर करें। तो फिर चलिए जानते हैं आगे गाइडलाइंस के बारे में कि क्या गाइडलाइंस हैं जो IGNOU की तरफ से जारी की गई हैं। तो सबसे पहले आप स्क्रीन पर देख सकते हैं एक रिवाइज्ड सर्कुलर आपके सामने आया है। तो सर्कुलर में क्या लिखा लिखा है, Indira Gandhi national open university. जैसा कि आप जानते हैं IGNOU की जो हमारी फुल फॉर्म है Indira Gandhi national open university है। तो इसमें हमें यही बताया गया है कि जो बच्चों ने अपने पहले ही assignment सबमिट कर चुके हैं उनका इस इस नए सर्कुलर से कोई भी लेना देना नहीं है। फाइनली उनका assignment सबमिट हो गए हैं। यह सिर्फ उन्हीं बच्चों के लिए है जिनकी कोई मिस्टेक हो गई थी या फिर उनका assignment अभी तक सबमिट नहीं हुए हैं। Then उसके बाद हमें कोई डिटेल्स दे गई हैं कि हमें क्या-क्या उसमें लिखना है, जैसे कि नेम ऑफ द लर्नर की जो भी अपना assignment बनाएगा उसका नेम होना चाहिए, एनरोलमेंट नंबर जो एनरोलमेंट नंबर होता है आपका वो उसमें ऐड होना चाहिए। देन रीजनल सेंटर कोड, जो आपका सेंटर कोड है जो आपका सेंटर अलॉट किया गया था उसका कोड लिखना है आपको। देन प्रोग्राम कोड, आप जो भी प्रोग्राम जो भी कोर्स कर रहे हैं उसका कोड।
देन उसके बाद स्टडी सेंटर कोड कि आपका कौन सा सेंटर है तो उसका कोड आपको लिखना है। देन उसके बाद course code of attach attach assignment, जो कोर्स कोड है वो असाइनमेंट के साथ अटैच होना चाहिए। एंड मोबाइल नंबर आपका एंड उसके बाद ईमेल आईडी, ये सब आपकी अपना आपके असाइनमेंट पर होनी चाहिए, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम हो सकती है। देन उसके बाद आपको बताया गया for each course their assignment responses should be scan in one one single PDF file. It means कि आपका एक सब्जेक्ट का एक असाइनमेंट की एक ही पीडीएफ होगी। ऐसा नहीं कि अगर आपके एक असाइनमेंट के फाइव क्वेश्चंस हैं तो आप उसके फाइव पीडीएफ बनाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। बल्कि एक सब्जेक्ट में आप, आप फिर चाहे कितने भी क्वेश्चंस हो, आप एक पीडीएफ उसकी एक ही बनेगी।